नमस्कार साथियों, आज हम हिंदी व्याकरण के अंतरगत काल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे काल हिंदी व्याकरण का एक महत्पूर्ण पार्ट होता है हम आज जानेंगे कि काल किते प्रकार के होते हैं और उनका प्रयोग कैसे किया जाता है काल के बारे में जैसे हमें जानकारी अलग-अलग माध्यमों से अलग-अलग प्रकारों से मिलती है तो उसके आधार पर काल का किसी भी सब्द के काल का निर्धारन होता है सबसे पहले हम देते हैं कि काल किसे कहते हैं काल का मूल अर्थ होता है समय या वक्त जो दैनिक जीवन या कारिकलाबों के आधार पर अलग-अलग समय का निर्थारन विभिन प्रकार के नियमों एवं सब्दवाली के आधार पर किया जाता है किसी क्रिया, क्रियायर्थार, कारिकलाब या कर्म उनके घटित होने का समय जो होता है वह काल कहा जाता है कार व्यपार समय और उसका पूर्ण या अपूर्ण अवस्था का बोध कराने के लिए क्रिया गया क्रिया का रुपांतरन काल कहा जाता है यदि कोई घटना घटित होती है तो उसे अलग अलग तरीकों से प्रस्तुत किया जाता है और जिस प्रकार वह घटना होती है वर्तमान में अतीत में या भविश्य में होने वाली है तो उसे उस आधार पर अलग-अलग तरीके से निर्धारित किया जाता है और साथ ही यदि उस कारे में पुर्णता या अपुर्णता है तो उसे अलग तरह से निर्धारन करके किया जाता है साथ ही कुछ कारे ऐसे भी होते हैं जो की संभावना के आधार पर होते हैं। कि उनका घटित होने की संभावना है या वो घटित हुए हैं। हमें यह नहीं पता होता है कि वास्तों में वो घटित हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो उसके आधार पर भी काल का निर्धारन किया जाता है। मुख्यता काल के तीन वेद होते हैं, भूत काल जो की बीता हुआ समय है, जो की हो चुका है, अभी बीत चुका है, ऐसा समय, वर्तमान का दूसरा काल होता है, जो की वर्तमान में जो चल रहा है, जो हमें सामने में प्रत्यक्ष द्रिश्य हो रहा है, उसे हम वर्तमान काल कहें और तीसरा काल होता है भविश्यकाल, जो आने वाले समय में घटित होगा और जिसकी संभावना ही हम कर सकते हैं, पुर्णत्त हम उसे नहीं बता सकते कि वह होगा या नहीं होगा, उसे कहते हैं भविश्यकाल. साथ ही काल का जब निर्धारन व्याकरिन में किया जाएगा, तो क्रिया का व्यापार कब हुआ, हो रहा है या होगा, इसका भोध भी हमें काल के माध्यम से कराना पड़ता है. जो एक विशेश सब्दावली के साथ काल का परिभासा कहा जा सकते हो है, काल क्रिया के उस रुपांदरन को कहते हैं, जिससे क्रिया के वैपार और उसकी पूर्ण या अपूर्ण अवस्था का बोध होता है. सबसे पहले हम देखेंगे भूत काल, भूत काल बीते हुए समय को निर्धारित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, जो समय बीत गया, जैसे मालीजीय आज, जो साल चल रहा है, मालीजीय सन 1980, 1970, सन 1200, इस प्रकार जो पुराने समय है, उनका निर्धारन किया जाएगा. भूत काल, यूतो भूत काल बीते हुए समय की बात होती है, लेकिन इसमें भी अलग-अलग भेद होते हैं, जैसे समान्य भूत काल, दूसरा है आसन भूत काल, तीसरा अपुर्ण भूत काल, चौथा है पुर्ण भूत काल, पाचवा संदिक्त भूत काल, और छटवा है हेतू हेतू मत भूत काल अब हम विस्तार से इन सभी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि इनका अर्थ क्या होता है भूत काल को हमने 6 हिस्सों में बाटा है घटनाओ के आधार करें सबसे पहले देखेंगे सामान्य भूत काल इसमें क्रिया के जिस रूप में या ये यी चुका चुकी चुके इत्यादी द्रिश्य होते हैं यदि कोई सब्द है जिसमें ये सब्द आखिर में आते हैं तो इनसे पता चलता है कि ये सामान्य भूत काल है लेकिन इसमें कारे होने का तो पता लगता है लेकिन या हुआ या नहीं हुआ इसकी पुर्णता या अपुर्णता का पोथ नहीं होता यदि किसी ने समान्य भूत काल का प्रयोग किया तो वह सिर्फ बीती हुई घड़ना को बताएगा जैसे उधारन के लिए बच्चा गया या स्यामने पत्त्र लिखा तो स्यामने पत्त्र लिखा तो क्या उसने पुर्ण लिखा या वह नहीं लिख पाया इसका भेद नहीं होगा वैसे ही मोहन घर गया तो मोहन घर पहुचा या नहीं पहुचा यह बात इस वक्के से इस पश्ट नहीं होती इस प्रकार के सब्द जो है वो समान्य भूत काल में आते हैं मैंने जहाज देखा वह रोटी खाई इस प्रकार के सब्द समान्य भूत काल में आएंगी वस्तुता इसमें क्रिया के वैपार की बीते हुए समय में समाथ तो होने की सूचना मित्ती है अब हम देखेंगे आसन भूत काल आसन भूत काल वह होता है जिसमें या है ये है यी है या चुका है चुकी है चुके है इस प्रकार के सब्द आते हैं इसमें देखनी परियर बदर रखता है कि क्रिया के वैपार की समाथ तो हो जैसे मान लेजिए निशान्त गया है अर्थात इसमें यह दिखाए देगा कि निशान्त जो है वो चला गया है लेकिन वो पहुँचा है कि नहीं जहने लिख रहा है सुधा आई है बच्चा आया है सयन्य पत्र लिखा है तो इसमें यह पता लगता है कि यह कारे लगभभ पूर्ण पोचुका है लेकिन पूरी तरह से यह पूर्ण नहीं है यदि इसमें होता कि बच्चा आ चुका है या कमल गया है इस प्रकार के सब्द हैं इसमें साथी राम अभी आया है अभी अभी राधा सो गई है तो इससे यह पूर्ण होता है कि कारे लगभभ समाप्त हो गया है या अभी वह समाप्त हो जाएगा अभी अभी अगला है अपूर्ण भूतकाल अपुर्ण भूतकार में क्रिया के वैपार की समाप्ती की अपुर्णता प्रगट हो इसमें रहा था, रही थी, रहे थे, इत्यादी सब्द आते हैं इस रूप में काम का होना स्पुर्ण हो गया है या कार्याथ बीच चुका है परन्तु पूरा होना प्रगट होगा इसमें साथी या इस सब्द में जो मूल सब्दावली या उसकी भावना होगी वह यह दिखाई देगा कि कार्याथ पूर्ण हो चुका था जैसे रामु आ रहा था, बच्चा आ रहा था, स्याम खेल रहा था स्याम पत्र लिख रहा था, कमल जा रहा था, मोहन मैदान में घूम रहा था मैं साल में एक बार घड़ जाता था, वह हांकी खेल रहा था इस प्रकार के सब्द इसमें था, रहा था, रही थी, रहे थे इस प्रकार आ रहा है और इसे यह दिखाई दे रहा है कि वह कार्य पूर्ण हो चुका है जैसे हमने देखा रामु आ रहा था में यह है कि रामु आ रहा था, वह पूर्ण था, कि वह आ रहा था, इस प्रकार के सब्द अपूर्ण भूतकाल में आएंगे अब हम देखेंगे पूर्ण भूतकाल, पहले हमने देखा अपूर्ण भूतकाल तो अपुर्ण भूत कार में हमें ये दिखाए देते हैं कि वह कार्य होतो रहा था लेकिन वह पुर्ण हुआ नहीं था, वह कार्य चल रहा था अब हम देखेंगे पुर्ण भूत कार, जिसमें कार्य पुर्ण हो चुका है कार्य समाप्त हो चुका है अर्थात यह एक एतिहाथी सत्य होगा कि जो भी कार्य था वह पुर्ण होने का प्रमाण है इसमें जो आने वाले सब्द है वह आया था, आई थी, आये थे, चुका था, चुकी थी, इत्यादी आएंगे साथ ही इस प्रकार के भूत काल में, जो कि पुर्ण भूत काल कहा जाता है, इसमें कार्य समाप्त हो चुका है और उसमें समय बीच चुका है अर्थात कारे पुरी तरह से पूर्ण हो चुका है जैसे बच्चा आया था स्याम ने पत्र लिखा था कमल गया था पदमा ने नित्त किया था उसने पढ़ा था वह मेरे यहां आया था मैंने सिनेमा देखा था वह दिल्ली गय थे इस प्रकार के सब्द आएंगे जिसमें पूर्णता है सब्द में तो इसे पूर्ण भूतकाल कहा जाएगा अब हम देखते हैं संदिक्त भूतकाल जिसमें भूतकाल का तो बोध होता है लेकिन कारे के होने में संदेह होता है या कहें कि कारी की समाप्ती में संदेह उत्पन होता है इसमें होगी इत्यादी सब आते हैं जैसे स्यामने पत्र लिखा होगा अर्थात यह दिखतो रहा है कि भूत काल का है लेकिन यह पुर्ण नहीं है कि हमें पता लग जाए कि वास्तों मेंने स्यामने पत्र लिख लिया होगा या नहीं लिखा होगा या पुर्ण भी हो सकता है अपुर्ण भी हो सकता है तो यह संदे के आधार पर इसे संदिक्त भूतकाल कहा जाएगा इसी बेकार बच्चा आया होगा स्यामने पत्र लिखा था कमल को जाना होगा चायत तुमने देखा होगा आपने कहा होगा इस प्रकार के सब्द आएंगे तो संदित भूतकाल इसमें आएगा और आखरी है हेतु हेतु मत भूतकाल क्रिया के जिस रूप में कारे होने पर एक क्रिया से दूसरी क्रिया का होना आश्रित है इसे हेतू हेतुमत कहा जाता है यदि एक कार्य होगा तो ही दूसरा कार्य का निर्धारन होगा यदि पहला कार्य अस्फल होता है तो दूसरा कार्य भी अस्फल भूत्काल में हुआ होगा अथ्रत आश्रित पर आधारी बूदकाल को हेतु हेतु मत बूदकाल कहा जाता है जैसे वह पढ़ता तो उप्तिर्ण हो जाता यदि बूदकाल में उसने पढ़ाई किया होगा तो वह उप्तिर्ण हो जाता यदि वह जाता तो मैं भी जाता उसी प्रकार यदी वर्षा होती तो फसल अच्छा होता एक और उधार में यदी सुधा ने कहा होता तो मैं अवस्य चालता अर्था दो क्रियाएं आपस में सम्बन्दित है और दूसरे पर आस्ष्छित है यदी एक क्रिया सफल हुई होगी हेतु हेतु मत का मूल अर्थ है कारे और कारण का संबंद हेतु हेतु भूत में भी दो बाते होती है जो कारे कारण को सुचित करती है कारण पर ही कारे निर्भर है हेतु हेतु मत भूत काल में दो बातों का होना का जाता है अर्थात एक पहनी बार स्वतंत्र और दूसरी बार जो आश्रित है अर्थात यदि कारण नहीं है तो कार्यका नहीं होना होगा अर्थात यदि मालीजी एक उधारण जो हमें देखा था वह पढ़ता तो उत्तिर्ण हो जाता माली जी उसने पढ़ाई नहीं की तो उत्तिर्ण नहीं होगा और माली जी उसने पढ़ाई की तो उत्तिर्ण हो जाएगा तो पढ़ना भी संदेह में है और उत्तिर्ण होना भी संदेह में है और आपस में एक दूसरे खाश्रित है यदि उत्तिर्ण होना है तो पढ़ना तो पड़ेगा ही इसलिए इस प्रकार के सब्दों को हेदू हेदु मत भूतकाल में गिना जाता है हम देखते हैं अब अगला काल वर्तमान काल वर्तमान काल अर्था जो समय अभी चल रहा है या जो घटना अभी घटित हो रही है तो इसमें जो घटना होती है वर्तमान में वह चलती तो रहती है लेकिन समाप्त नहीं होई रहती वह लगाता हमारे साथ चलती रहती है क्रिया के इस रूप को वर्तमान काल कहा जाता है इस क्रिया में वर्तमान समय में संपन होने का बोध होता है जैसे मैं बाजार जाता हूँ, तुम बाजार जाते हो इस प्रकार के सक्थ वर्तमान काल में आते हैं वर्तमान काल को हम पांच प्रकार से बाढ़ सकते हैं समान्य वर्तमानकाल, अपूर्ण वर्तमानकाल या तातकालिक वर्तमानकाल, पूर्ण वर्तमानकाल, संदिग्ध वर्तमानकाल और संभाव्य वर्तमानकाल ये जो मूल भावना होती हैं सब्दों की उसके आधहार पर बाटा गया है अब हम देखते हैं समान्य वर्तमानकाल क्रिया के जिस रूप में पुर्णता या पुर्णता का ज्यान नहीं हो उसे समान्य वर्तमानकाल का जाता है इसी प्रकार का उधारन हमने भूतकाल में भी देखा था कि समान्य भूद काल जो है उसमें भी पुनता या पुनता का बोध नहीं होता जैसे राम घर जाता है, मैं किताब पढ़ा हूँ, वह गेंद खेलता है तो इसमें यहली पता लगा है वह गेंद खेल रहा है, खेलना संपन्न हो चुका है या खेलना चल रहा है उसी प्रकार बच्चा रोता है स्याम पत्र लिखता है कमल आता है वह जाता है मैं जाता हूँ वह जाती है तुम चाते हो इसमें क्रिया का गोना दिखाई तो दे रहा है लेकिन संपूर्णता या अपूर्णता दिखाई नहीं दे रही है इस प्रकार के सब्द आने पर उसे समाने वर्तमानकाल कहा जाएगा जो दूसरा प्रकार है वह है अपूर्ण वर्तमानकाल या तातकालिक वर्तमानकाल तातकालिक से आप यह समझ सकते हैं कि वह कारे निरंतर सांथ सांथ चल रहा है या अपूर्ण है इसमें जो सब्ध है वो रहा है रही हूँ इत्यादी आते हैं जैसे स्याम गेंद खेल रहा है मतलब स्याम अभी सामने में गेंद खेल रहा है कारिय चल रहा है और पूर्ण नहीं हुआ है खेलना उसने पन नहीं किया है, तो वह खेल रहा है, मैं भोजन कर रहा हूँ, तो भोजन अभी किया जा रहा है, समाप्त नहीं हुआ है, और नहीं रुका है इस कारी को, वह घर जा रहा है, बच्चा रो रहा है, स्याम पत्र लिखता है, कमल आ रहा है, इस प्रकार के सब्दो अब पूर्ण वर्तमानकाल आएगा अब देखते हैं पूर्ण वर्तमानकाल इसमें क्रिया दो है वह पूर्ण हो चुके होती है लेकिन वर्तमान में अभी अभी वह Article रिया इसमें कार्यख होने की पूर्णता का भूत होता है जैसे मोहन ने पुस्तक पढ़ी है अर्थात मोहन ने पुस्तक को अभी समाप्त किया है पढ़ लिया है मैं फल मैंने फल खाए है उसने गेंद खेली है पहले हमने देखा तिक स्याम गेंद खेल रहा है जो कि अपुर्ण था अब यदि हम देखेंगो उसने गेंद खेली है अ पुर्ण वर्तमान काल इसमें हम भूद काल और वर्तमान काल जो पुर्ण होता है उसमें भेद कर सकते हैं कि यदि उसने गेंद अभी-अभी खेली है तो वह पुर्ण वर्तमान काल में आएगा लेकिन यदि यह रहता कि उसने गेंद खेला खेला था था आता तो वह भूद काल बन जाता लेकिन इसमें है का प्रेवब हुआ है इसलिए यह वर्तमान काल में आएगा अब हम देखते हैं संदिग्ध वर्तमान काल क्रिया के जिस रूप में वर्तमान करके होने में संदेह का बूद हो वह संदिख्ध फरतमानकाल होता है जैसे रमेश छी समय खाना खाता होगा अर्थात वह कहीं और बैठा है और यह अनुमान लगा आजा रहा है कि वह जब कहीं पर है तो वहां पर खाना खा रहा होगा अब बच्चा रोता होगा च्याम इसे मैं पत्र लिखता होगा अर्थात कहीं और है और वह हो सकता है कि वह पत्र लिख रहा होगा तो इस प्रकार के सब्दों में संदिक्त वर्तमानकाल आएगा साथी काजेश पढ़ता होगा इस प्रकार के जो सब्द है वह संदीक्त बरतमान काल में आएंगी इसके बाद है संभाव के बरतमान काल इस प्रकार के काल में कारे के होने की संभावना होती है या यह बोध होता है कि यह कारे हो रहा होगा संभावना है इस बात की जैसे देखो घर पर वह आया है हो सकता है रमा बजार गई हो इसमें पूर्णत्रा संभावना है वास्त्विक्ता इसमें दिखाई नहीं दे रही है कि यह कारे हो रहोगा बस एक संभावना है कि यह कारे हो रहोगा अब हम देखेंगे भविश्यकाल भविष्यकाल वस्तुता ऐसे प्रकार के कारियों को कहा जाता है जो कि भविष्य में घटना घटित होगी वर्तमान और भूत काल से हटकर यह तीसरी प्रकार की काल की परिमासा है जिसमें घटना आने वाले समय में होने का अनुमान लगा जाकता है जैसे ज्यानु दिल्ली चायेगा, मीनु आम लाएगा, राजु देर से पढ़ेगा, इस प्रकार की घटनाओं को बविस्यकार करते हैं या एक और उधरत देखते हैं, रवी कल घर जायेगा, अर्थात गया नहीं है, बविस्यमें जायेगा इसमें क्रिया का व्यापार आने वाले समय में किया जाना या घटित होना सुचित होगा बविस्यकार के दो प्रकार के भेद होते हैं, समान्य बविस्यकार और समभाव प्यद्विस्यकार समाज ये भविश्यकार वह काल होता है जिसमें कारे के भविश्य में गटित होनी का बोध होता है लेकिन यह पूर्ण नहीं पूरी तर से पता नहीं लगता कि यह पूर्ण होगा या पूर्ण होगा जैसे हम घुमनी चाहेंगे स्याम पत्र लिखेगा हम राम पुस्तक पढ़ेगा मैं पुस्तक पढ़ूँगा इस प्रकार दूसरा प्रकार है जो संभावे भविस्यकार जिसमें कारे के भविस्यम होने की संभावना का बोध होता है कि संभावना है कि ऐसा होगा जैसे सायद वह दिन आएगा सायद आजवह आए संभव है स्याम पत्र लिखे सायद संध्या बारिस हो संभव है मोहन आएगा लगता है वह चला जाएगा इस प्रकार के काल में, संभव वफेश से काल में अनुमान होता है संभवना होती है और इस भाव का बोध होता है जैसे अनुमान, अनुमती, इच्छा, आसीष, विधिया, आदेश जैसे भाव का बोध होता है अनुमान जो है वह संभव है अनुमती जो है अब मैं यहां से जाऊं इस प्रकार की अनुमती इच्छा इस्वर सबकी रक्षा करे या आदेश तुम कल मेरे पास आना इस प्रकार का सब्द जो है वो संभावन धोईस्य काल में आता है आज करी इतना हैं साथियों आज हमने देखा कि काल किते प्रकार के होते हैं और उनका विश्ट्रित अध्यन किया साथ ही हमने उनके उधारन देखे कि काल किस प्रकार से उप्योग किया जाते हैं अपने सब्दों के बीच में आज के लिए इतना है साथियों आपसे नुरोध है कि हमसे जोड़कर हमें अपना सहयोग और मारदर्शनीरंतर प्रदान करें जिससे हम अधिक से अधिक ज्यान का प्रकास फिलाने में समर्थ हो सकते हैं धन्यमाद